दोस्तों आईपीएल के ऊपर आज के दिन कुल 10 बड़ी अपडेट निकल करके सामने आ रही है, जहां पर पहली अपडेट है आईपीएल के कंफर्म स्टार्टिंग डेट को लेकर। इसके बाद दूसरा Trade window, Chennai Super Kings का प्रैक्टिस मैच, आरसीबी और भी कई सारी बड़ी अपडेट आईपीएल के ऊपर निकलकर सामने आ रही है। तो आज के इस वीडियो में हम आपको इन सभी खबरों के बारे में पूरा इंफॉर्मेशन देंगे। तो ये वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक जरूर देखें, वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें और वीडियो के नीचे से रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल वाले नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप आईपीएल से रिलेटेड कोई भी न्यूज सबसे पहले पाना चाहते हैं तो हमें टेलीग्राम पर फॉलो करें। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं और वन बाय वन आईपीएल से रिलेटेड सभी न्यूज दे देते हैं। तो इस लिस्ट की पहली बड़ी अपडेट है महेंद्र सिंह धोनी की तरफ से। तो एमएस धोनी के ऊपर जियो सिनेमा के एक्सपर्ट यानी कि सुरेश रैना, क्रिस गेल, रॉबिन उथप्पा और अनिल कुंबले ने एमएस धोनी को आईपीएल का सबसे सेल्फलेस प्लेयर बताया, यानी कि उन सभी के अकॉर्डिंग एमएस धोनी अपने से ज्यादा टीम के बारे में सोचते हैं। इसके बाद इस लिस्ट की दूसरी बड़ी अपडेट है राजस्थान रॉयल्स की टीम की तरफ से। तो IPL 2023 में राजस्थान रॉयल्स की टीम के पास दो होम ग्राउंड होगा, जहां पर पहले तो जयपुर का ग्राउंड होता ही था, लेकिन अब से जोधपुर का ग्राउंड भी राजस्थान रॉयल्स के होम ग्राउंड के तौर पर देखा जाएगा, जहां पर राजस्थान रॉयल्स की टीम अपने होम के मैचेज या कुछ मैच जयपुर में और कुछ मैच जोधपुर में खेलती हुई नजर आएगी। और इस बार आईपीएल के मैच टोटल 11 वेन्यू पर कंडक्ट करवाए जाएंगे। इसके बाद इस लिस्ट की तीसरी बड़ी अपडेट है चेन्नई सुपर किंग्स की टीम के खतरनाक बल्लेबाज और कप्तान एमएस धोनी को लेकर। तो Ms Dhoni practice start कर चुके हैं, जहां पर आईपीएल के प्रैक्टिस में उन्होंने नेट में काफी लंबा छक्का लगाया, जिसका फोटो आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे। और अगर आप एमएस धोनी के छक्के का हाईलाइट देखना चाहते हैं तो फटाफट से टेलीग्राम पर फॉलो करें। इसके बाद इस लिस्ट की चौथी बड़ी अपडेट है लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम की तरफ से। तो लखनऊ का होम ग्राउंड साल 2023 में लखनऊ का इकाना स्टेडियम होगा, लेकिन इकाना स्टेडियम पूरी तरीके से बॉलिंग फ्रेंडली है, तो इस वजह से अब लखनऊ के पिच को दोबारा से बनाया जाएगा। और लखनऊ के जो पिच क्रिएटर थे उनको इंडिया न्यूजीलैंड के मैच के बाद बर्खास्त कर दिया गया। इसके बाद इस लिस्ट की पांचवी बड़ी अपडेट है रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम की तरफ से। और सभी आरसीबी के समर्थक के लिए खुशखबरी है, क्योंकि रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम साल 2022 में इंस्टाग्राम की और सभी फ्रेंचाइजी में सबसे मोस्ट पॉपुलर टीम बन चुकी है, यानी कि साल 2022 में इंस्टाग्राम पर आरसीबी को लेकर के सबसे ज्यादा इंगेजमेंट देखा गया। इसके बाद ही इस लिस्ट की छठवीं बड़ी अपडेट IPL 2023 के स्टार्टिंग डेट को लेकर, तो नीलामी के खत्म होने के बाद जितने भी आईपीएल के समर्थक हैं वो आईपीएल के शुरू होने का काफी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो आइए जानते हैं कि आईपीएल का पहला मैच किस तारीख को होने वाला है। तो यहां पर बीसीसीआई ने बता दिया कि 1 अप्रैल को IPL 2023 का पहला ब्लॉकबस्टर मैच खेला जाएगा और पहले मैच में most probably Rajasthan Royals Gujarat Titans या फिर चेन्नई सुपर किंग्स और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम आपस में भिड़ेगी। तो आपके हिसाब से IPL 2023 का पहला ब्लॉकबस्टर मैच कौन सी दो टीमों के बीच होना चाहिए? दोनों टीमों का नाम कमेंट में जरूर बताएं। इसके बाद इस लिस्ट की सातवीं बड़ी अपडेट IPL 2023 के फाइनल Trade Window को लेकर, तो आप सभी को पता है कि आईपीएल का अंतिम Trade Window स्टार्ट हो चुका है और इस Trade Window में काफी सारी टीमें अंदर ही अंदर कुछ बड़े प्लेयर्स के Trade की बातचीत करें और जल्द ही आईपीएल की कुछ टीमें कुछ खिलाड़ियों को एक टीम से दूसरी टीम में Trade करती हुई नजर आएगी। जिस तरीके से आईपीएल के पहले Trade Window में 5 बड़े खिलाड़ी Trade हो गए थे। इसके बाद इस लिस्ट की आठवीं बड़ी अपडेट IPL 2023 के लिए चेन्नई सुपर किंग्स के नए सलामी बल्लेबाज को लेकर, तो चेन्नई सुपर किंग्स के हेड कोच ने बताया था कि चेन्नई की टीम के लिए शुरुआत के मैचों में ऋतुराज गायकवाड़ और बेन स्टोक्स ओपन करेंगे, यानी कि हो सकता है कि डेवॉन कॉनवे को शुरू के मैचों में बेन स्टोक्स के आने के बाद चेन्नई के प्लेइंग 11 में इंक्लूड न किया जाए। तो आपके हिसाब से चेन्नई सुपर किंग्स की टीम की तरफ से कौन से दो बल्लेबाजों को सलामी बल्लेबाजी करना चाहिए, आप उन दोनों बल्लेबाजों का नाम कमेंट में जरूर बताएं। इसके बाद इस लिस्ट की नौवीं बड़ी अपडेट है बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी को लेकर, जिसका पहला ब्लॉकबस्टर टेस्ट मैच 9 फरवरी को खेला जाएगा और इस मैच के लिए अभी से ही भारत के भरोसेमंद खिलाड़ी यानी कि चेतेश्वर पुजारा ने प्रैक्टिस स्टार्ट कर दिया, जिसका फोटो आप अपने स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे। तो बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी के लिए अभी से ही पुजारा प्रिपेयर्ड हो रहे हैं। और इसके साथ ही हम आपको बता दें कि ऑस्ट्रेलिया के कुछ खिलाड़ी यहां पर इंडिया आ चुके हैं। इसके बाद ही इस लिस्ट की 10वीं अंतिम अपडेट है इंडिया न्यूजीलैंड के इस दौरे के अंतिम मैच को लेकर, तो भारत न्यूजीलैंड का अंतिम टी ट्वेंटी मैच आज भारतीय समय अनुसार शाम 7 बजे से स्टार्ट हो जाएगा। तो ये था आईपीएल से रिलेटेड आज के दिन कुल 10 बड़ी अपडेट। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। तो फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।